नमस्कार दोस्तों, Brilliant Classes यूट्यूब चैनल के पोर्टल पर आप सबका स्वागत है। आज हम बात करने जा रहे हैं RSCIT के ILEARN Assessment 2 computer system के बारे में। यहाँ हम कम्प्यूटर सिस्टम से संबंधित जो भी क्वेश्चन होंगे उनको सॉल्व करेंगे। आइए देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, कंप्यूटर के साथ संयोजन में प्रयुक्त कौन सा प्रिंटर टोनर ड्राई इंक पाउडर का उपयोग करता है? यानी कंप्यूटर के साथ संयोजन में जो कंप्यूटर अपन प्रिंटर यूज़ करते हैं, ऐसा कौन सा प्रिंटर है जो सूखी स्याही का प्रयोग करता है? Thermal printer, daisy wheel printer, line printer, laser printer. तो सूखी स्याही है जो dry ink powder laser printer में यूज होता है। क्वेश्चन नंबर दो, आपके कंप्यूटर के कॉन्फ़िगरेशन से क्या मतलब है? यानी कॉन्फ़िगरेशन है इससे आपका क्या मतलब है? प्रोसेसर, विनिर्देश, हार्ड डिस्क, मेमोरी क्षमता, ये सारे ही है जो कॉन्फ़िगरेशन से संबंधित होते हैं कंप्यूटर से, तो उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर तीन, इनमें से कौन एक डाटा भंडारण डाटा स्टोरेज डिवाइस है? यानी डाटा स्टोरेज डिवाइस कौन सी है? Speaker, hard drive, monitor, mouse. ये मॉनिटर, स्पीकर और माउस ये डाटा ड्राइव में नहीं आते, स्टोरेज की डिवाइस नहीं है। तो यह है हार्ड ड्राइव, वो है आपकी data storage device. Warm disk का अर्थ क्या है? तो वार्म डिस्क का अर्थ हो जाएगा write once read many, write once read many. Question number five, daisy wheel printer का खाली जगह एक प्रकार है। यानी जो ऑप्शन दे रखे हैं इनमें से कौन सा प्रिंटर का प्रकार डेजी व्हील प्रिंटर का प्रकार है? Impact printer, laser printer, matrix printer, manual. तो इसमें हो जाएगा इम्पैक्ट प्रिंटर। छठा क्वेश्चन जिसमें लिखा है, चित्र में दर्शाए गए कंपोनेंट का नाम बताइए। ये जो चित्र है आपको दिखाई दे रहा है, इसका नाम क्या है? Hard drive, CD drive, pen drive या रोम। ये जो दिखाई दे रहा है ये रोम का चित्र है। चित्र में खाली स्थान को भरें, सीपीयू, केस और रैम। ये जो प्राइमरी स्टोरेज है, इसके बाद चित्र ये है दे रखा है, इस खाली जगह में भरना, यानी सेकेंडरी स्टोरेज कौन सी है? तो सेकेंडरी स्टोरेज में आपके माउस, मॉनिटर, स्पीकर ये नहीं आएंगे, हार्ड ड्राइव है वो सेकेंडरी स्टोरेज कहलाती है। क्वेश्चन नंबर एट, ऐसी कौन सी मेमोरी है जिसका प्रयोग रैम द्वारा अधिक बार प्रयोग में आने वाली सूचना को संग्रहित करने के लिए किया जाता है? यानी ऐसी कौन सी मेमोरी है जिसका प्रयोग रैम द्वारा अधिक बार प्रयोग करने में आने वाली सूचना को संग्रहित करने के लिए किया जाता है? तो रोम, मुख्य मेमोरी, कैश मेमोरी, रजिस्टर। तो आपका हो जाएगा कैश मेमोरी। क्वेश्चन नंबर नाइन में लिखा है, चित्र के संदर्भ में खाली स्थान भरो। ये जो चित्र है यहाँ लिखा है C D ROM, C D R, C D R W, खाली जगह। तो इसके बाद ROM, DVD, RAM, hard drive, कौन आएगा? डीवीडी।
Question number ten and last, निम्न में से कौन सी मेमोरी प्रति सेकंड कई बार रिफ्रेश होती है? यानी प्रति सेकंड कई बार रिफ्रेश होती है, स्टैटिक रैम, रोम, ईपीरोम या डायनेमिक रैम। तो कई बार प्रति सेकंड रिफ्रेश होती है, उसका नाम है डायनेमिक रैम। ये थे आज के असेसमेंट टू कम्प्यूटर सिस्टम से संबंधित क्वेश्चन। फिर मिलेंगे ऐसे ही किसी वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार। आज का हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.